आज के हमारे ई व्याख्यान का टॉपिक है पुनर्जागरण के कारण। पिछले व्याख्यान में हमने देखा कि पुनर्जागरण क्या है, पुनर्जागरण से हम क्या समझते हैं। पुनर्जागरण को हम रेनेसा के नाम से भी पुकारते हैं। यह एक फ्रेंच शब्द है। पुनर्जागरण इटली के उन सांस्कृतिक परिवर्तनों से हैं जो 1300 ईस्वी के बाद इटली में विकसित हुए तथा 1600 ईसा पूर्व के पूर्व यूरोप के अन्य भागों में फैले। पुनर्जागरण के अंतर्गत मानवतावादी आंदोलन का आरंभ, धर्म के क्षेत्र में नवीन दृष्टिकोण, स्थापत्य कला एवं चित्रकला का नया स्वरूप सामने आया, व्यक्तिवादी सिद्धांतों का विकास हुआ, वैज्ञानिक दृष्टिकोण और छापेखाने का आविष्कार आदि विशेषताओं को हम सामूहिक रूप से पुनर्जागरण की संज्ञा देते हैं। आगे हम बात करते हैं कि पुनर्जागरण होने के क्या कारण थे, उस समय ऐसी क्या परिस्थितियाँ बनी कि पुनर्जागरण का आरंभ हुआ। तो उसके लिए सबसे पहला कारण है धर्म युद्ध। ग्यारहवीं शताब्दी के अंतिम दशक से तेरहवीं शताब्दी के अंत तक यूरोप में लड़े गए युद्धों, जो कि ईसाई धर्म के पवित्र तीर्थ स्थल जेरूसलम जेरूसलम इजराइल की राजधानी है, तो जेरूसलम एक ईसाई धर्म का पवित्र स्थल है। उसका अधिकार को लेकर मुसलमानों में जो सेलजुक तुर्क थे, उन मुसलमानों के बीच धर्म युद्ध हुए। इन धर्म युद्धों को क्रुसेड की संज्ञा दी गई है। इन धर्म युद्धों के कारण यूरोप वासियों का पूर्व के लोगों जो ज्ञान के प्रकाश से आलोकित थे, उनके साथ इनका संपर्क हुआ। पूर्वी देशों में अरब लोगों ने यूनान तथा भारतीय सभ्यताओं के संपर्क से अपनी एक समृद्ध सभ्यता को विकसित कर लिया था। धर्म युद्धों ने यात्राओं तथा भौगोलिक अध्ययन को प्रोत्साहन दिया। यूरोप के लोगों ने लंबी यात्राएँ की। धर्म युद्धों में भाग लेने वाले व्यक्ति नए लोगों से मिले और उन्होंने उनसे नए विचार ग्रहण किए। जो लोग धर्म युद्धों से लौटे, उनका बौद्धिक क्षितिज अधिक विशाल हो गया था और उन्हें अपने सीमित जीवन से अरुचि हो गई। मध्य युग में सामान्यतः लोगों को यह विश्वास था कि व्यक्ति के इहलौकिक तथा परलौकिक, अर्थात अभी वर्तमान में आप जिस लोक में अपना जीवन यापन कर रहे हैं और परलोक जिसको हमने कभी देखा नहीं, केवल जिसके बारे में सुना है, परलौकिक जीवन की जितनी आवश्यकताएँ हैं वह सब चर्च तथा ईसाई धर्म के द्वारा पूर्ण हो सकती हैं। एक दूसरी सभ्यता के संपर्क से नवीन अनुभव प्राप्त करके लौटने वाले लोगों ने इस विश्वास का खंडन किया और लोगों के मस्तिष्क पर चर्च का जो अत्यधिक प्रभाव था वह निर्बल पड़ने लगा। ये जो लोग थे जो कि बाहर की यात्राएँ करके लौटे थे, उन लोगों ने पोप के प्रति आसक्त जो लोग थे ईसाई धर्म की, उनकी मान्यताओं का खंडन किया और यह लोक में ही जीवन जीने की उन्होंने लोगों को समझाया, प्रेरणा दी और मानववादी दृष्टिकोण का विकास किया और परलौकिक जो सोच में जीने वाले लोग थे उनकी मान्यताओं का इन्होंने खंडन किया। धर्म युद्ध यूरोप के अलगाव की समाप्ति में सहायक सिद्ध हुए। अरस्तु के वैज्ञानिक ग्रंथ, अरबी अंक, बीजगणित, दिग्दर्शक यंत्र और कागज पश्चिमी यूरोप में धर्म युद्धों के माध्यम से ही पहुँचे। इस प्रकार से इन धर्म युद्धों ने नवीन विचारों का प्रसार करके तथा पुराने विचारों, विश्वासों एवं संस्थाओं को क्षति पहुंचाकर महत्वपूर्ण कार्य किया और उसी के फलस्वरूप पुनर्जागरण संभव हो सका। तो धर्म युद्धों ने पुनर्जागरण का प्रारंभ करने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और लोगों में एक नई प्रेरणा और नई सोच का संचार हुआ धर्म युद्धों के माध्यम से। दूसरा है व्यापारिक समृद्धि, जो कि पुनर्जागरण का एक बहुत ही महत्वपूर्ण कारण था। यह बताने की आवश्यकता नहीं है कि मानव इतिहास में सभ्यताओं एवं संस्कृति का पल्लवन सदैव ही समृद्धि के द्वारा ही संभव हुआ।
धर्म युद्धों के कारण यूरोप के पूर्वी देशों के साथ व्यापारिक संबंध स्थापित हुए। कई यूरोपीय व्यापारी जेरूसलम, जो कि इज़राइल की राजधानी थी, राजधानी और ईसाई धर्म का पवित्र तीर्थ स्थल है जेरूसलम, एवं एशिया माइनर के तटों पर बस चुके थे। परिणाम स्वरूप व्यापार में काफ़ी वृद्धि हुई, जिसने अंततः पुनर्जागरण की भावना के उदय में सहायता पहुंचाई। व्यापारिक समृद्धि ने पुनर्जागरण में चार प्रकार से सहयोग दिया, जिसमें सबसे पहला है यूरोपीय व्यापारी व्यापार के सिलसिले में विभिन्न देशों में पहुँचे, जहाँ वे नए विचारों तथा प्रगतिशील तत्वों से परिचित हुए। तथा वे ही लोग जब अपने देश को वापस लौटे, तब वे नए विचारों को अपने साथ में लेकर गए। तो इस प्रकार से व्यक्तियों के एक स्थान से दूसरे स्थान पर व्यापार के सिलसिले में आने जाने से एक दूसरे के स्थानों के विचारों का आदान प्रदान हुआ और इसी से पुनर्जागरण को जो है बल मिला। दूसरा है व्यापार के विकास ने नए नगरों जैसे वेनिस, मिलान, फ्लोरेंस, नूरेमबर्ग आदि को जन्म दिया, जिन्होंने मनुष्य के जीवन को प्रभावित किया। यूरोप के नगर अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के केंद्र बनने लगे, जिससे वहाँ निरंतर विभिन्न देशों के व्यापारियों एवं यात्रियों का आना जाना बना रहा। इसके कारण विचारों का आदान प्रदान संभव हुआ और ज्ञान के विकास में सहायता मिली। इन नगरों के स्वतंत्र वातावरण ने विचार स्वातंत्र्य को प्रोत्साहन दिया तथा तथा तत्कालीन संस्थाओं एवं चर्च के प्रति शंका को जन्म दिया। इसी भावना ने पुनर्जागरण के विकास को गति प्रदान की। तीसरा जो मुख्य रीजन है व्यापारिक समृद्धि में पुनर्जागरण होने का, वह है कि व्यापार के अत्यधिक विकास से, व्यापार के अत्यधिक विकास से व्यापारियों के पास अत्यधिक धन संग्रहित हो गया। नवोदित व्यापारी वर्ग के पास अपार संपत्ति एवं संपदा बढ़ने से उन्हें विद्या प्राप्ति का अवसर मिला। मध्य युग में केवल पादरियों को ही इसका अवसर मिलता था, लेकिन अब यह जनसाधारण को भी सुलभ हुआ।
व्यापारी वर्ग के लोगों को उस समय के प्रसिद्ध पुस्तकालयों जैसे कि बगदाद में, काहिरा में आदि में संचित ज्ञान के संपर्क में आने का मौका मिला। विपुल धन होने के कारण नगरों के बड़े बड़े व्यापारी कला के पोषक बने। साथ ही उन्होंने विद्वानों को आश्रय प्रदान किया, जिससे साहित्य क्षेत्र में उच्च कोटि का सृजन एवं विज्ञान के क्षेत्र में नए नए अनुसंधान एवं अन्वेषण का सिलसिला आरंभ हुआ। व्यापारी वर्ग ने चर्च की कड़ी आलोचना करके उनके महत्व को कम करने की कोशिश की। चर्च सूद लेने को पाप मानता था, अतः व्यापारियों ने इसका विरोध किया। तो इस प्रकार से व्यापारिक समृद्धि होने की वजह से, नए व्यापार का उदय होने से लोग एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने आने लगे और एक से दूसरे स्थान की विचारों का जो है आदान प्रदान हुआ, जिसके फलस्वरूप पुनर्जागरण को बल मिला। तीसरा जो मुख्य कारण है वो है कागज़ और मुद्रण यंत्र। मध्य युग में अरबों के माध्यम से यूरोप वासियों ने कागज़ बनाने की कला सीखी। पंद्रहवीं शताब्दी से पूर्व कागज़ पर छपाई मुश्किल एवं महँगी थी, किंतु इसके बाद ऐसा नहीं रहा। पंद्रहवीं शताब्दी के मध्य में जर्मनी के गुटेनबर्ग नामक व्यक्ति ने एक ऐसी टाइप मशीन का आविष्कार किया जो आधुनिक प्रेस की पूर्ववर्ती कही जा सकती है। मुद्रण यंत्र के इस आविष्कार ने बौद्धिक विकास का मार्ग खोल दिया। इसके बाद कैक्सटन ने चौदह ईस्वी में ब्रिटेन में छापेखाना स्थापित किया और धीरे धीरे इटली, जर्मनी, स्पेन, फ्रांस आदि देशों में इस यंत्र का प्रयोग होने लगा। कागज़ और मुद्रण यंत्र के आविष्कार के क्रांतिकारी परिणाम हुए। अब अधिक और अपेक्षाकृत कम महँगी पुस्तकें छपने लगी। एक अनुमान के अनुसार पंद्रहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में यूरोप भर में लगभग एक लाख हस्तलिखित पुस्तकें उपलब्ध थी। मुद्रण का आविष्कार होने के पंद्रह पचास वर्षों के अंदर ही पुस्तकों की संख्या बढ़कर लगभग नब्बे लाख हो गई। तो इस प्रकार से कागज़ के आविष्कार और मुद्रण यंत्र के आविष्कार से नई नई किताबों को छपने में सहायता मिली और इन किताबों के माध्यम से ही विचारों का आदान प्रदान हुआ। एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के पास किताब के माध्यम से उस बात को आसानी से पहुँचाया जाने लगा।
इन पुस्तकों द्वारा ज्ञान के प्रसार से अंधविश्वास तथा रूढ़ियाँ कमज़ोर पड़ने लगी, जिससे लोगों में आत्मविश्वास जागृत हुआ। छापेखाने के आविष्कार ने समाज के प्रत्येक व्यक्ति की बौद्धिक जो क्षुधा थी, उसको शांत करने का मार्ग प्रशस्त किया। इसी के क्रम में प्रसिद्ध विद्वान Will Durant ने लेखन कला के पश्चात मुद्रण कला को ही इतिहास का सबसे बड़ा आविष्कार माना है, जिसने बौद्धिक चेतना का सर्वाधिक विकास किया। चौथा जो मुख्य कारण है पुनर्जागरण का, वो है कुस्तुनतुनिया पर तुर्कों का अधिकार होना। चौदह ईस्वी में तुर्कों ने पूर्वी रोमन साम्राज्य, जिसको बाइजेंटाइन साम्राज्य भी कहा जाता है, वहाँ की राजधानी जो थी कुस्तुनतुनिया, उस पर तुर्कों ने अधिकार कर लिया। इससे पूर्व रोमन साम्राज्य का सदैव के लिए पतन हो गया, किंतु इसके फलस्वरूप पश्चिमी यूरोप में जो ज्ञानोदय हुआ, उसके प्रभाव एवं प्रसार ने नवयुग के आगमन की सूचना दी। तुर्कों ने कुस्तुनतुनिया पर अधिकार, उनके अत्याचारों और पूर्वी रोमन साम्राज्य के अवशेषों को खत्म कर देने के कई महत्वपूर्ण परिणाम सामने आए। पहला जो परिणाम था कुस्तुनतुनिया पर तुर्कों के अधिकार होने का बाद का, वो ये है कि कुस्तुनतुनिया पर तुर्कों का अधिकार हो जाने से यूरोप से पूर्वी देशों को जाने वाले स्थल मार्ग पर अब तुर्कों का अधिकार हो गया। क्योंकि तुर्क लोग व्यापारियों को लूट लिया करते थे, अतः यूरोप का पूर्वी देशों के साथ व्यापार बंद हो गया। यूरोप में पूर्वी देशों की विलासिता की सामग्री तथा गर्म मसालों की ज़बरदस्त मांग थी। अतः दक्षिण पश्चिम यूरोप के लोग किसी नए व्यापार मार्ग, संभवतः जल मार्ग खोज निकालने के लिए व्यग्र हो उठे या उत्सुक हो उठे। इस व्यग्रता ने ही अमेरिका की खोज की, भारत एवं पूर्वी द्वीपों का जलमार्ग ढूंढ निकाला। कहते हैं कि आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है। तो जब कुस्तुनतुनिया पर तुर्कों ने अधिकार कर लिया तो इस व्यापारिक मार्ग के बंद होने के बाद में दूसरे मार्ग, व्यापारिक मार्ग की खोज के कारण ही नया आविष्कार हुआ, नई खोज हुई अमेरिका की। इसी तरीके से भारत की खोज हुई।
कोलंबस एवं वास्को डी गामा के द्वारा। अगला जो रीज़न है वो ये है कि कुस्तुनतुनिया पिछले 200 वर्षों से ज्ञान, दर्शन तथा कला का महान केंद्र था। इस्लाम में नव दीक्षित तथा बर्बर तुर्कों के लिए इनकी न कोई उपयोगिता थी और न ही उनके लिए इस ज्ञान का कोई महत्व। फलस्वरूप यहाँ से आजीविका की खोज में हजारों यूनानी विद्वान, दार्शनिक एवं कलाकार इटली, फ्रांस, जर्मनी, इंग्लैंड आदि देशों में चले गए। वे जाते समय प्राचीन रोम एवं यूनान का ज्ञान विज्ञान तथा नई चिंतन पद्धति को अपने साथ ले गए। इस प्रकार से इन ज्ञान विज्ञान की जो है पांडुलिपियों को या साहित्य को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाया गया और उसके माध्यम से यहाँ का जो ज्ञान विज्ञान था और यहाँ की जो प्राचीन संस्कृति थी, वो सारी बातें दूसरे स्थानों पर जाकर पहुँची और जो है पुनर्जागरण को अन्य देशों में भी बल मिला। अंतिम जो कारण है पुनर्जागरण का वो है मंगोल साम्राज्य का उदय। विशाल मंगोल साम्राज्य के उदय से पुनर्जागरण को प्रेरणा मिली। तेरहवीं शताब्दी में प्रसिद्ध मध्य एशिया के जो विजेता था चंगेज खान, उसकी मृत्यु के बाद कुबलाई खान ने एक विशाल एवं शक्तिशाली साम्राज्य की स्थापना की थी। इसमें रूस, पोलैंड, हंगरी आदि प्रदेश शामिल थे। उसका दरबार विद्वानों, धर्म प्रचारकों और व्यापारियों का केंद्र था। मंगोल राजसभा पोप के दूतों, भारत के बौद्ध भिक्षुओं, पेरिस, इटली तथा चीन के दस्तकारों, भारत के गणितज्ञों एवं ज्योतिषाचार्यों आदि सभी से सुशोभित थी। इस युग में पूर्व एवं पश्चिम का वास्तविक संपर्क हुआ। संपर्क विचार विनिमय और ज्ञान के आदान प्रदान का यूरोप के लोगों पर काफी प्रभाव पड़ा। प्रसिद्ध वेनिस का जो यात्री था मार्को पोलो, वह कुबलाई खान के दरबार में बारह सौ बहत्तर ईस्वी में गया था। वहाँ से लौटकर उसने अपनी यात्रा का विस्तार से विवरण लिखा। उसके यात्रा विवरण ने यूरोपवासियों के मानस को लंबे समय तक उद्वेलित किया। उसका यह भी उल्लेख है, समीचीन होगा कि मंगोलों के संपर्क से यूरोप को कागज एवं मुद्रण तथा बारूद की सर्वप्रथम जानकारी मिली।
कदाचित मौलिक ज्ञान के रूप में नहीं, बल्कि दूसरी जातियों द्वारा प्राप्त ज्ञान को सभ्य जगत को प्रदान करने की दृष्टि से विश्व इतिहास में मंगोलों का काफ़ी महत्व है। तो इस प्रकार से मंगोल साम्राज्य के जो विजय उदय हुआ, उसके वजह से भी पुनर्जागरण को बल मिला। तो आज के इस ई व्याख्यान के माध्यम से हमने पुनर्जागरण के कारणों के बारे में अध्ययन किया, जिसमें सबसे पहले धर्म युद्ध के बारे में अध्ययन किया, जो कि ईसा धर्म का जो पवित्र स्थल है, इसराइल की राजधानी जेरूसलम, उसके उस पर अधिकार करने की बात को लेकर युद्ध लड़े गए। इनको क्रूसेड की भी संज्ञा दी गई है। दूसरा जो रीज़न है व्यापारिक समृद्धि का, व्यापार के उदय के फलस्वरूप भी पुनर्जागरण को बल मिला। कागज़ और मुद्रण यंत्र के आविष्कार से नई नई किताबें छपी। इन किताबों के माध्यम से ज्ञान विज्ञान को और नए नए विचारों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर तथा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुँचा गया और लोगों ने जो है अंधविश्वास एवं रूढ़िवादिता का विरोध किया और नए नए ज्ञान का इन किताबों के माध्यम से संचार हुआ। इसके अलावा कुस्तुनतुनिया पर तुर्कों का अधिकार हो जाने के कारण जो नई नई आवश्यकताएँ थी नए नए व्यापारिक मार्गों की जो खोज थी, उसके फलस्वरूप अमेरिका और भारत जैसे अन्य द्वीपों की खोज हुई और यहाँ का ज्ञान विज्ञान जो है वो दूसरे स्थानों पर पहुँचा। इसके अलावा मंगोल साम्राज्य के उदय से भी पुनर्जागरण को बल मिला। ये सारे कारण सामूहिक कारणों की वजह से पुनर्जागरण का उदय हुआ। धन्यवाद।